सीटेट और यूपीटेट एग्ज़ाम में अच्छे मार्क्स लाने के लिए इस वीडियो को अंत तक देखते रहें और इस बार इन वीडियो में केवल केवल इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के ऊपर बात की जाएगी, तो आप इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को अपनी कॉपी में नोट कर लीजिएगा और वो क्वेश्चन निश्चित रूप से आपकी एग्ज़ाम की तैयारी में आपके काम आने वाले हैं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज का सिलसिला। पदम सुल्तानिया एजुकेशन एडवाइज़र में आप सभी का स्वागत है। नमस्कार दोस्तों, सीटेट और यूपीटेट की तैयारी करने वाले साथियों को सबसे पहले मेरी तरफ से शुभकामनाएं। और दोस्तों, इस बार हमने सीटेट और यूपीटेट से संबंधित जो एनसीईआरटी बुक्स से जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं उसके बारे में चर्चा करने के लिए मैंने वीडियो की एक श्रृंखला शुरू की है, जिसमें दो वीडियो मैं पहले बना चुका हूं और आज यहाँ पर तीसरा वीडियो है एनसीईआरटी की क्लास सिक्स का चैप्टर थ्री। तो इसमें हम जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं उन्हीं टॉपिक्स के ऊपर बात करेंगे और बाकी जो ये नॉर्मल चीज़ है, बेसिक है, वो आपको या तो एनसीईआरटी की बुक्स हो आपके पास उससे पढ़ लीजिएगा, नहीं तो फिर एनसीईआरटी की बुक्स की पीडीएफ आप डाउनलोड करके वहाँ से इन सब चीज़ों को पढ़ सकते हैं। तो चलो दोस्तों शुरू करते हैं आज का सिलसिला और सबसे जो पहला इम्पोर्टेंट पॉइंट है उसके ऊपर बात करते हैं, खेती और पशुपालन की शुरुआत। जैसा कि हमने पिछले अध्याय में ये देखा था कि खेती की या फिर जो निश्चित रूप से लोग ने अपना आरंभिक आवास स्टार्ट किया था, कहाँ से वो प्रारंभिक बसने लग गए थे, उसके बारे में हमने पिछले अध्याय में चर्चा की थी। और खेती और पशुपालन के बारे में इस अध्याय में चर्चा करते हैं। और इस अध्याय में हम केवल इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं उन्हीं के बारे में चर्चा करेंगे और जुड़े रहिए दोस्तों। तो उससे पहले यदि आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे लाल बटन पर क्लिक कर चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि नेक्स्ट वीडियो की जानकारी आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिल जाएगी। तो दोस्तों शुरू करते हैं। अध्याय दो में हमने पढ़ा कि दुनिया की जलवायु बदलती रही है, साथ ही लोग जिन वनस्पतियों और पशुओं का भोजन के रूप में इस्तेमाल करते थे वे भी बदलते रहे। लोगों का ध्यान कुछ बातों की ओर गया, जैसे खाने योग्य वनस्पतियाँ कहाँ कहाँ मिलती हैं, बीज कैसे अपनी डंठल से टूट कर गिरते हैं, गिरे बीजों का अंकुरण और उनसे पौधों का निकलना आदि। इसी तरह उन्होंने पौधों की देखभाल करनी शुरू कर दी। चिड़ियों, जानवरों से पौधों की सुरक्षा की होगी ताकि वे ठीक से बढ़ सके और उनके बीज पक सके। इस प्रकार धीरे धीरे वे कृषक बन गए। तो दोस्तों ये जो कृषक बनने की एक प्रक्रिया थी उसके बारे में अपने बेसिक पढ़ लिया। अब जो इससे संबंधित सवाल बनते हैं वो अपन देखते हैं। तो इससे संबंधित सबसे पहला ये सवाल बनता है, ये जो पहली लाइन के बाद अगला, ठीक है। इसी तरह लोगों ने अपने घरों के आसपास चारा रखकर जानवरों को आकर्षित कर उन्हें पालतू बनाया होगा। तो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है सत्य असत्य में। जब सत्य असत्य की बातें होती है तो इनमें से कौन सा सत्य है और कौन सा असत्य है, उसमें ये पहली लाइन के बारे में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। और सीधा क्वेश्चन जो पूछा जा सकता है वो अगला क्वेश्चन, सबसे पहले जिस जंगली जानवर को पालतू बनाया गया वह कुत्ते का जंगली पूर्वज था। तो सबसे पहले किसे बनाया गया? कुत्ते को। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। और उसके बाद अगला क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है कि धीरे धीरे लोग भेड़, बकरी, गाय और सुअर जैसे जानवरों को अपने नज़दीक घरों के नज़दीक आने को उत्साहित करने लगे। तो ये भी सत्य असत्य में पूछा जा सकता है। ऐसे जानवर झुंड में रहते थे और ज़्यादातर घास खाते थे। अक्सर लोग अन्य जंगली जानवरों के आक्रमण से इनकी सुरक्षा किया करते थे। वह धीरे धीरे वे पशुपालक बन गए। तो ये पशुपालक बनने की जो प्रक्रिया थी उसमें दो क्वेश्चन, एक तो सत्य असत्य संबंधित दो पॉइंट है और एक सबसे पहले किसी पालतू जानवर बनाया गया। तो यहाँ पर आती है बसने की प्रक्रिया। तो बसने की प्रक्रिया से संबंधित यहाँ पर जो बातें कर रखी हैं उसमें कुछ जो अनाज है उनके बारे में और पशुओं के बारे में सिंपल सिंपल बातें बता रखी है, जिसको लास्ट में हमें ये देखना है कि बसने की पूरी प्रक्रिया दुनिया में धीरे धीरे चलती रही। यह करीब बारह हज़ार साल पहले शुरू हुई। तो ये प्रश्न बनता है कि जो बसने की प्रक्रिया है वो कब शुरू हुई, तो आ जाता है यहाँ बारह हज़ार वर्ष पहले। वास्तव में आज हम जो भोजन करते हैं वो इसी बसने की प्रक्रिया की वजह से है। कृषि के लिए अपनाई गई सबसे प्राचीन फसलों में से ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि सबसे प्राचीन फसलों में कौन कौन सी है, उसमें गेहूं और जौ आते हैं। इसी तरह सबसे पहले पालतू बनाए गए जानवरों में कुत्ते के बाद भेड़ बकरी आती थी। ये भी पूछा जा सकता है कि सबसे पहले तो पालतू जानवर कुत्ते को बनाया गया, उसके बाद किसका नंबर आता है, तो भेड़ बकरी, और सबसे प्राचीन फसलें गेहूँ और जौ। तो ये क्वेश्चन बनते हैं। आज सिर्फ अपन क्वेश्चन पर बात करते हैं ताकि जो पूरा टॉपिक है उस पर ऊपर बात करने लग जाते हैं तो एक ये है कि वीडियो भी काफ़ी लंबा बन जाता है और आप भी थोड़ा बोर होने लगते हो। तो अपन सिर्फ जो क्वेश्चन क्वेश्चन बनते हैं उन्हीं के ऊपर बात करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अब नवी एक नवीन जीवन शैली, नवीन जीवन शैली से संबंधित क्या क्या क्वेश्चन बन सकते हैं वो अपन यहाँ पर देखते हैं। यह देखो, इनमें से इनमें से कुछ दिन, महीना या फिर साल लग सकता है। इसलिए जब लोग पौधे उगाने लगे तो उनकी देखभाल के लिए उन्हें एक ही जगह लंबे समय तक रहना पड़ा। ये जो पूर्व वहाँ पर एक जगह रहने के जो कारण है उसमें से एक ही कारण होता है। बीज बोने के से लेकर फसलें के पकने तक पौधों की सिंचाई करने, खरपतवार हटाने, जानवरों और चिड़ियों से उनकी रक्षा करने जैसे बहुत से काम शामिल थे। कटाई के बाद अनाज का उपयोग बहुत संभाल कर करना पड़ता था। अनाज को भोजन और बीज दोनों के रूप में बचा कर रखना आवश्यक था, इसलिए लोगों को उनके भंडारण की बात सोचनी पड़ी। ये आता है भंडारण की बात क्यों सोचनी पड़ी, क्योंकि अनाज को भोजन और बीज दोनों के रूप में बचा कर रखना पड़ता था, इसलिए भंडारण की बात आ जाती है। और भंडारण के लिए उन्होंने टोकरियाँ बुनी या फिर ज़मीन में गड्ढा खोदा। तो या उन्होंने या तो बड़े बड़े बर्तन लगाए होंगे, ठीक है, या उस टोकरियाँ बुनी या ज़मीन। ये सत्य और असत्य के संबंधित क्वेश्चन पूछा जा सकता है। नेक्स्ट आता है जानवर, चलते फिरते खाद्य भंडार। चलते फिरते खाद्य भंडार से संबंधित जानवर बच्चे देते हैं जिससे उनकी संख्या बढ़ती है। अक्सर जानवरों की देखभाल की जाए तो उनकी संख्या तो बढ़ती ही है, साथ में उसमें दूध भी प्राप्त होता है। ये तो जानवरों से दूध प्राप्त होता था, इससे संबंधित जो क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि आदिम जो लोग थे उनके चलते फिरते खाद्य भंडार क्या थे, तो उसमें जानवरों का ऑप्शन आते हैं, आपको राइट करना है। दूसरे शब्दों में पशुपालन भोजन के भंडार का एक तरीका था। नेक्स्ट आता है आओ आरंभिक कृषकों और पशुपालकों के बारे में पता करें। मानचित्र जो चौदह नंबर मानचित्र है, जो पाठ संख्या एक में दे, दो में दे रखा है, उसमें है तुम्हें कई नीले वर्ग दिखेंगे, ठीक है, नीले वर्ग जिसमें मेहरगढ़ है और चिरांद है, ब्रजहोम है, ऐसे कई वर्ड वहाँ पर दे रखे हैं। शुरुआती कृषकों और पशुपालन होने के साक्षी मिले थे, तो ये शुरुआती कृषकों और पशुपालन होने के साक्षी वहीं मिले थे। ये पूरे उपमहाद्वीप पाए जाते हैं। इसमें सबसे पश्चिमोत्तर क्षेत्र में आधुनिक कश्मीर में और पूर्वी तथा दक्षिण भारत में पाए जाते हैं, ठीक है। तो इसमें यहाँ पर ये एक चार्ट दे रखा है, इस चार्ट को आप बहुत अच्छे तरीके से देख लीजिए, या हो सके तो इसको आप अपनी इस वीडियो को क्लिक करके, रोक करके, या आपके पास जो पीडीएफ है या बुक है उसमें से इसको उतार लीजिए। यहाँ पर दे रखा है एक तरफ अनाज या, या हड्डियाँ और दूसरा कौन कौन से पुरास्थल। उसमें गेहूँ, जौ, भेड़, बकरी और मवेशी ये कहाँ थे? मेहरगढ़। मेहरगढ़ जो कि आधुनिक पाकिस्तान में है, ये भी पूछा जा सकता है कि मेहरगढ़ अभी कहाँ है? आधुनिक पाकिस्तान में। नेक्स्ट, चावल जानवरों की हड्डियों के टुकड़े यहाँ कहाँ मिले? कोल्डिवा, ठीक है, ये है आधुनिक उत्तर प्रदेश में। चावल, मवेशी, मिट्टी पर खुरों के निशान, ये मिट्टी पर खुरों के निशान जो है इसको बहुत अच्छी तरीके से याद रखिए, ये है महागढ़ा या महागढ़ी, आधुनिक उत्तर प्रदेश। गेहूं और दलहन ये है गुफरकाल, गुफरकाल जो कि आधुनिक कश्मीर में है। गेहूं और दलहन, कुत्ते, मवेशी, भैंस, भेड़ और बकरी, ये यहाँ पर कुत्ते भी आ जाता है, मवेशी भी आ जाता है, भेड़ भी आ जाता है, भेड़ है, भैंस, बकरी है, इसलिए ये है ब्रजहोम, आधुनिक कश्मीर में है ब्रजहोम। ये इसको बहुत अच्छे तरीके से तैयार करना हो सकता है, ये क्वेश्चन पूछा जाए। गेहूं, हरे चने, जो, भैंस और बैल, ये चिरांद जो कि आधुनिक बिहार में है। ज्वार, बाजरा, मवेशी, भेड़, बकरी और सुअर, ये है हल्लूर जो आधुनिक आंध्र प्रदेश में। ज्वार, बाजरे का, बाजरे का यहाँ पर पहली बार नाम आता है आंध्र प्रदेश में, बाजरे का इससे पहले कहीं पर भी नाम नहीं आता है, ठीक है। तो बाजरे का कहीं भी आता है तो वो क्षेत्र आंध्र प्रदेश में होगा, ठीक। फिर आ जाता है नेक्स्ट, काला चना, ज्वार, बाजरा, मवेशी, भेड़ और सुअर, ये है पय्यमपल्ली, वो भी आंध्र प्रदेश में है, ठीक है। तो इसमें बाजरे से संबंधित है वो आंध्र प्रदेश में है। और भैंस के जो क्षेत्र हैं तो भैंस में एक तो आ जाता है कश्मीर और दूसरा बिहार, ठीक है। और बाकी इस पूरे चार्ट को एक बार आप अच्छे तरीके से तैयार कर लीजिए और अच्छे से याद कर लीजिए, इससे और हो सकता है इससे संबंधित क्वेश्चन पूछे जाए। अब आ जाता है ये जो अभी अपन ने कुछ देखे थे उनमें से संबंधित कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं वो देख लेते हैं। स्थायी जीवन की ओर पुरातत्वविदों को कुछ पुरास्थलों पर झोपड़ी और घरों के निशान मिले हैं, जैसे ब्रजहोम वर्तमान कश्मीर कश्मीर में है कि लोग गड्ढे के नीचे घर बनाते थे। तो ये गड्ढे के नीचे जो घर बनाते थे उसे कहता है गर्तवास। तो गर्तवास कहाँ का प्रसिद्ध है? ब्रजहोम कश्मीर। ये क्वेश्चन सीटेट में तो कई बार पूछा जा सका है चुका है और हो सकता है कि आने वाले जो सीटेट के एग्जाम है उसमें या फिर जो नेक्स्ट अभी यूपी टेट है उसमें इस क्वेश्चन को पूछे जाने की काफ़ी प्रबल संभावनाएं बनती हैं, ठीक है। नेक्स्ट, इनमें उतरने के लिए सीढ़ियाँ होती थी, इनमें इससे उन्हें ठंड के मौसम में सुरक्षा मिलती थी। पुरातत्वविदों को झोपड़ियों के अंदर और बाहर दोनों ही स्थानों पर आग जलाने की जगह मिली है। जो पुरातत्वविद हैं उन्होंने ये जब इसकी शोध की तो उन्होंने झोपड़ियों के अंदर और बाहर दोनों जगह पर आग जलाने के निशान मिले हैं, ठीक है। ऐसा लगता है कि लोग मौसम के अनुसार घर के अंदर और बाहर खाना पकाते थे। गर्तवास का चित्र बनाओ, ये जो अपने को अपने माइंड में कैसा गर्तवास की संभावना हो सकती है उसके बारे में अपने को देखना है। बहुत सारी जगह पर पत्थरों के औजार भी मिले हैं, इनमें से कई ऐसे हैं जो पुरापाषाण उपकरणों से भिन्न है, इसलिए इन्हें नवपाषाण युग का माना गया है। तो ये जो ब्रजहोम के आसपास जो औजार मिले हैं वो पत्थरों के कैसे औजार हैं? नवपाषाण युग के। इसको आप थोड़ा अच्छे से अंडरलाइन करके याद कर लीजिए। इनमें से वे औजार भी हैं जिनकी धार को और अधिक पैना करने के लिए उन पर पालिश चढ़ाई गई जाती थी, ठीक है। तो ये पूछा सकता है कि धार को तो पहला कर, पैना करने के लिए पालिश कहाँ के पुरातत्व स्थलों पे है, तो वहाँ पे आ जाएगा ब्रजहोम। ओखली और मूसल का प्रयोग अनाज और वनस्पतियों से प्राप्त अन्य चीज़ों को पीसने के लिए किया जाता था। तो ओखली और मूसल का प्रयोग कहाँ किया जाता था? ब्रजहोम में। किस लिए किया जाता था? अनाज और वनस्पतियों की अन्य चीज़ों को पीसने के लिए, ठीक है। आज हजारों साल बाद भी ओखली और मूसल का प्रयोग अनाज पीसने के लिए किया जाता है। इसी तरह प्राचीन प्रस्तर युगीन औजारों का निर्माण और प्रयोग लगातार होता रहा है। कुछ औजार हड्डियों से भी बनाए जाते थे, ठीक है। इस ये प्राचीन प्रस्तर युगीन कुछ औजार दे रखे हैं, तो ठीक है। और कुछ औजारों के बारे में अपन ने अध्याय दो में भी देखा था। नवपाषाण युग के पुरास्थलों से कई प्रकार के मिट्टी के बर्तन मिले हैं। कभी कभी इन पर अलंकरण भी किया जाता था। बर्तनों का उपयोग चित्रों को रखने के लिए भी किया जा सकता है। धीरे धीरे सॉरी बर्तनों का उपयोग चीज़ों को रखने के लिए भी किया जा सकता है। धीरे धीरे लोग बर्तन बर्तनों का उपयोग खाना बनाने के लिए भी करते थे।
जैसे चावल, गेहूँ, दलहन जैसे अनाज अब आहार का महत्वपूर्ण हिस्सा बन चुके थे, तो इसलिए ये जो खाने के बनाने की चीज़ें थी उसमें भी इनका प्रयोग किया जा सकता था। तो यहाँ पर ये जो बर्तन हैं, मिट्टी के बर्तन, मिट्टी के बर्तन यहाँ पर यूज होना शुरू हो गए थे। यहाँ भी आ जाती है अन्य रीति रिवाजों के बारे में, तो इससे संबंधित एक क्वेश्चन बन सकता है आपका। पुरातत्वविद बहुत स्पष्ट रूप से इस बारे में कुछ नहीं कह सकते। विद्वानों ने ऐसे किसानों का अध्ययन किया है, इनमें से प्राय कृषक और पशुपालक समूह में रहते थे, उन्हें जनजाति कहते थे। तो जनजाति कैसे कहते हैं? जो प्राय कृषक और पशुपालक समूह में रहते थे उन्हें जनजाति कहते थे। तो हो सकता है कि आपको क्वेश्चन पूछा जाए कि जनजाति है, निम्न में से जनजाति है, तो आपका उत्तर होगा कृषक और पशुपालक समूह, ना कि ये जो अभी आधुनिक जनजातियाँ चल रही है वो। अपने को इस बुक के हिसाब से इसका उत्तर देना है, ठीक है। विद्वानों ने पाया कि ये लोग कुछ ऐसे रीति रिवाजों को मानते थे जो संभवतः पहले से ही प्रचलित थे। अब आ जाता है जनजाति के बारे में। ये तो जनजाति के बारे में ये बेसिक चीज़ें दे रखी है नॉर्मल, कि वो जनजाति किस प्रकार से रहती थी, क्या थी। तो इसको यदि इस पैराग्राफ को अपन एक बार नॉर्मली पढ़ लेंगे तो अपने दिमाग में के अंदर जो भी जिस प्रकार के सवाल उठ रहे हैं उनके उत्तर अपने को मिल जाएंगे। तो एक बार इसको देख लेते हैं बहुत अच्छे तरीके से, अच्छे तरीके से, और आप भी इसको एक बार अच्छे तरीके से देख लेना। प्राय जनजाति के लोग छोटी छोटी बस्तियों में रहते थे। ज़्यादातर परिवार एक दूसरे से संबंधित होते हैं और इस प्रकार के परिवारों के समूह मिलकर जनजाति का निर्माण करते हैं। जनजाति के सदस्य शिकार, भोजन संग्रह, खेती, पशुपालन और मच्छी पकड़ने जैसे पेशे अपनाते हैं। अक्सर महिलाएं खेती का सारा काम करती है। तो यह आ जाता है कि अक्सर महिलाएं खेती का सारा काम कर सकती है, ये असत्य और सत्य में पूछा जा सकता है, ठीक है। और उनका पेशा कौन कौन से हैं? शिकार, भोजन संग्रह, खेती, पशुपालन और मच्छी पकड़ने जैसे ये इनके पेशे हैं। ये सत्य असत्य में पूछा जा सकता है, इसलिए इन दो पॉइंट को अच्छे तरीके से तैयार कर लीजिए। इनमें से ज़मीन तैयार कर बीज बोने, पौधों की देखभाल करने से लेकर फसल काटने तक का काम शामिल है। ये महिलाएं जो काम करती है, ठीक है। और बच्चे पौधों की देखभाल करते हैं और चिड़ियों और जानवरों को दूर भगाते हैं ताकि वे पौधों और फसलों को नुकसान न पहुंचाए। तो इसमें सत्य और असत्य जनजाति से संबंधित ये क्वेश्चन पूछा जाएगा, निम्न में से जनजाति से संबंधित कौन सा तथ्य या कौन सा कथन असत्य है। तो आपको सत्य कथनों को देखना है और जो असत्य कथन है उसको नहीं देखना है। तो सत्य में एक तो यह जाता है कि महिलाएं खेती का सारा काम करती थी और जनजाति के लोग शिकार, भोजन संग्रह, खेती, पशुपालन, मछली पकड़ने का पेशा था और बच्चे थे वो पौधों की देखभाल करते थे, ठीक है। और नेक्स्ट, महिलाएं फसल दाव कर अनाज कूटती या पीसती थी। दाव कर जो एक प्रक्रिया है फसलों को साफ करने की, ठीक है। तो ये भी पूछा जा सकता है कि दाव कर क्या है, तो ये फसलों को कूटने पीसने की एक प्रक्रिया है, ठीक है। पुरुष आमतौर पर पशुओं के बड़े बड़े झुंड को चराते थे, जबकि बच्चे छोटे झुंडों को, ठीक है। तो ये भी असत्य सत्य में पूछा जा सकता है, ठीक है। यहाँ जानवरों की सफाई तथा दूध निकालने का काम स्त्री पुरुष दोनों मिलकर करते थे। ये भी पूछा जा सकता है कि यहाँ जानवरों की सफाई और दूध निकालने का काम स्त्री पुरुष मिलकर करते थे या अलग अलग करते थे, ठीक है। <coughs> उसी तरह दोनों मिलकर बर्तन बनाने, टोकरी बुनने, औजार व झोपड़ी बनाने का काम भी साथ साथ किया करते थे। गाना, नाच और घरों की सजावट भी उनकी दैनिक ज़िंदगी का अहम हिस्सा था। तो ये इस पॉइंट को आप अच्छे तरीके से तैयार कर लीजिए। तो ये आप तय मान के चलिए सत्य असत्य में ये क्वेश्चन पूछा जाएगा कि जनजाति से संबंधित निम्न में से कौन सा कथन असत्य है, ठीक है, या फिर कौन सा कथन सत्य है। थोड़े थोड़े पॉइंट चेंज करेंगे, बाकी यही सेम पॉइंट आएंगे। जब तक आपका चीज़ क्लियर नहीं होगी तो क्वेश्चन नहीं कहा जा सकता है। और ये जो नेक्स्ट बचते हैं, कुछ व्यक्तियों को नेता मान लिया जाता था, वे अनुभवी वृद्ध व्यक्ति, नौजवान योद्धा या फिर पुरोहित हो सकते हैं। वयस्क महिलाओं को भी उनके ज्ञान व अनुभव के आधार पर विशेष स्थान या सम्मान दिया जाता था। ये भी पूछा जा सकता है कि उसमें जो वहाँ की महिलाएं हैं उनको भी अनुभव और ज्ञान के आधार पर स्थान दिया जाता था या नहीं दिया जाता था। ये सत्य असत्य का क्वेश्चन है, सारे पॉइंट आपको अच्छे से तैयार करने पड़ेंगे, ठीक है। जनजाति की सांस्कृतिक परंपराएं बहुत समृद्ध तथा विशिष्ट होती हैं। इनमें से इनकी भाषाएं, संगीत, कहानियाँ तथा चित्रकारी भी शामिल हैं। उनके अपने देवी देवता होते हैं। तो ये भी पूछा जा सकता है सत्य असत्य कि उनके अपने देवी देवता होते हैं या फिर वो किसी और के देवी देवताओं के ऊपर निर्भर रहते हैं, ठीक है। जमीन, जंगल, घास के मैदान तथा पानी पूरे कुनबे की संपत्ति माना जाता है। तो इसमें ये पूछा जा सकता है कि ज़मीन, जंगल, घास के मैदान और पानी पूरे कुनबे की संपत्ति है या अपने पर्सनल सब सभी के अलग अलग होते थे। ये सत्य असत्य में पूछा जा सकता है आपको। जिनका उपयोग सभी एक साथ करते थे। इसमें गरीब और अमीर के बीच कोई खास अंतर नहीं होता था, इसलिए जनजाति समाज अन्य समाजों से भिन्न होते हैं। अन्य समाजों के बारे में तुम नेक्स्ट अध्याय में अपन बात करेंगे। यहाँ पे आ जाता है सूक्ष्म निरीक्षण। ये जो सूक्ष्म अपन ने जो पुरातत्व स्थल है उसके बारे में यहाँ पे सबसे पहले बात करते हैं मेहरगढ़ के बारे में। मेहरगढ़ जो कि आधुनिक पाकिस्तान में स्थित है। यह ईरान से यह ईरान जाने वाले सबसे महत्वपूर्ण रास्ते बोलन दर्रे के पास एक हरा भरा समतल स्थान है। तो ये कहाँ पर स्थित है? ईरान जाने वाले रास्ते के पास, बोलन दर्रे के पास और हरा भरा समतल स्थान है, ठीक है। मेहरगढ़ संभवतः वह स्थान है जहाँ स्त्री पुरुषों ने इस इलाके में सबसे पहले गेहूं जो उपजाना और बकरी पालना सीखा। तो सबसे पहले गेहूं जो उपजाना और बकरी पालना सबसे पहले कहाँ सीखा गया? मेहरगढ़, जो कि आधुनिक पाकिस्तान में है, ठीक है। यहाँ खुदाई में सबसे पहले के स्तरों के पुरातत्वविदों को विभिन्न प्रकार के जानवरों की हड्डियाँ मिली हैं। इनमें से हिरण, सुअर जैसे जंगली जानवरों की हड्डियाँ भी शामिल है। तो ये पूछा जा सकता है कि मेहरगढ़ में किन जानवरों की हड्डियाँ मिली है, तो उसमें एक तो हो जाता है हिरण और सुअर जैसे जंगली जानवरों की हड्डियाँ मिली है। उसके बाद के स्तरों में भेड़ और बकरियों की हड्डियाँ ज़्यादा मिली है। प्रारंभिक में कौन सी मिली है? सुअर और हिरण की, और बाद में भेड़ और बकरियों की। इसके ऊपर ज़्यादातर मवेशियों की ही हड्डियाँ मिली है, ठीक है। इससे ऐसा लगता है कि ये लोग मवेशियों को पालने लगे थे। मेहरगढ़ में इसके अलावा चौकोर और आयताकार घरों के अवशेष मिले। तो मेहरगढ़ में चौकोर और आयताकार घरों के अवशेष मिले हैं। तो ये क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है कि मेहरगढ़ में किस प्रकार के घरों के अवशेष मिले हैं, या फिर ये कि चौकोर और आयताकार घरों के अवशेष कहाँ मिले हैं। तो मेहरगढ़। प्रत्येक घर में चार या उससे अधिक कमरे हैं, जिसमें संभव कुछ संभवतः भंडारण के काम आते होंगे। ठीक है, तो ये यहाँ पर दे रखी है गाँव की परिभाषा। गाँव की यह विशेषता है कि वहाँ रहने वाले अधिकांश लोग भोजन उत्पादन में लगे रहते हैं। तो गांव की सबसे बड़ी क्या विशेषता है कि वहाँ के जो अधिकांश लोग हैं वो भोजन को उत्पादित करने में लगे रहते हैं या फिर कृषि कार्यों से संबंधित ऐसे कार्यों में लगे रहते हैं। ठीक है, यहाँ पर जो पुरातत्वविदों ने कुछ अपनी संभावनाएं व्यक्त की है उससे संबंधित कुछ चीज़ें दे रखी हैं, और तो इससे संबंधित हो सकता है आपके क्वेश्चन बन जाए तो इस टॉपिक को बहुत अच्छे तरीके से तैयार कर लेना। जब पुरातत्वविद किसी जगह की खुदाई करते हैं तो वो कैसे समझते हैं कि कौन से स्तर पहले के और कौन से स्तर बाद के। इस चित्र को देखो। ठीक है, मान लो लोगों ने सबसे पहले समतल भूमि जो चार नंबर पे दे रखा है, समतल भूमि रहना शुरू किया। आमतौर पर लोग जहाँ रहते हैं घर टूटने पर दोबारा वहीं घर बना लेते हैं। टूटे फूटे सामान और कूड़ा करकट भी घरों के आसपास जमा होते रहते हैं। इन कारणों से बस्ती की ज़मीन धीरे धीरे ऊंची रहती है और फिर सैकड़ों सालों बाद वहाँ पर एक टीला बन जाता है। इसलिए जब टीले की खुदाई की जाती है तो उससे सबसे निचला स्तर सबसे पुराना माना जाता है और सबसे ऊपर का जो स्तर होता है उसको सबसे नया मान लिया जाता है। तो ये जो मुख्य संभावना दे रखी है। और यहाँ पर ये जो आपको घर दिख रहा है ये मेहरगढ़ की सभ्यताओं का घर है। ठीक है, मृत्यु के बाद सामान्यतः मृतक के सगे संबंधी उनके प्रति सम्मान जताते हैं। लोगों की आस्था है कि मृत्यु के बाद भी जीवन होता है। ये भी पूछा जा सकता है सत्य असत्य में कि लोगों की आस्था है वहाँ के लोगों की कहाँ मेहरगढ़ के की मृत्यु के बाद भी जीवन होता है। इसलिए कब्रों में मृतकों के साथ कुछ सामान भी रख रखे जाते थे। मेहरगढ़ में कई ऐसी कब्रें मिली हैं। एक कब्र में मृतक के साथ बकरी को भी दफनाया गया, संभवतः इसे परलोक में मृतक के खाने के लिए रखा गया है। तो ये क्वेश्चन सीटेट में कई बार पूछा जा सकता है कि मृतक के साथ बकरी को दफनाए जाने के अवशेष कहाँ मिले हैं? मेहरगढ़। ये क्वेश्चन कई बार पूछा जा सकता है और नेक्स्ट में पूछा जा सकता है। तो मैं जिन जिन क्वेश्चन को आपको इम्पोर्टेंट बोल रहा हूँ वो क्वेश्चन आप बहुत अच्छे तरीके से तैयार कर लीजिए। हंड्रेड परसेंट उनमें से कुछ क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और ये तय मान के चलिए आपके यदि सामाजिक विज्ञान के पेपर में 40 क्वेश्चन आते हैं तो मैं जो आपको इम्पोर्टेंट बता रहा हूँ उन इम्पोर्टेंट क्वेश्चन में से 40 में से आपको 40 क्वेश्चन मिलेंगे। 100 और 1% ये चीज़ आप तय मान के चलिए। ठीक है, तो यहाँ पर मेहरगढ़ के ये जो मेहरगढ़ के घर का चित्र दे रखा है ऊपर की तरफ और नीचे मेहरगढ़ की कब्र का चित्र। ठीक है, तो ये जो पॉइंट है वो आपको अच्छे से तैयार कर लें। फिर आता है दाऊजली हैंडिंग। ये दाऊजली हैंडिंग है वो एक पुरास्थल है। कहाँ पर है यह पुरास्थल? चीन और म्यांमार की ओर जाने वाले रास्ते में ब्रह्मपुत्र की घाटी पर एक पहाड़ी पर है। ठीक है, यहाँ खरल और मूसल जैसे पत्थरों के उपकरण मिले। तो ये नोट कर लीजिए, यहाँ पर कैसे पत्थरों के उपकरण मिले? खरल और मूसल जैसे पत्थरों के उपकरण। तो नोट कर लीजिए इसको कि खरल और मूसल जैसे पत्थरों के उपकरण कहाँ मिले हैं? दाऊजली हैंडिंग।
ठीक है, नेक्स्ट, इससे पता चलता है कि यहाँ के लोग भोजन के लिए अनाज उगाते थे। साथ ही यहाँ जेडाइट पत्थर भी मिला है। तो जेडाइट पत्थर कहाँ मिला है? दाउजली हेडिंग। खरल और मूसल जैसे पत्थरों के उपकरण कहाँ मिले हैं? ये भी दाउजली हेडिंग। ठीक है, और ये जेडाइट पत्थर के बारे में संभवतः यह पत्थर चीन से आया होगा। इसके अतिरिक्त इस पुरा स्थल से काठास्म, काठास्म यानी कि अति प्राचीन लकड़ी जो सख्त होकर पत्थर बन गई है कि औजार और बर्तन मिले। तो आपको ये भी पूछा सकता है कि काठास्म के औजार और बर्तन कहाँ मिले हैं? दाउजली हेडिंग। इससे पांच क्वेश्चन बनते हैं। पहला तो ये पुरास्थल है कहाँ पर? चीन और म्यांमार के रास्ते पर ब्रह्मपुत्र की घाटी पर। दूसरा, खरल और मूसल कहाँ मिले हैं? और तीसरा, इन खरल और मूसल का उपयोग किस लिए किया जाता था? और चौथा, जेडाइट पत्थर कहाँ मिला है और जेडाइट पत्थर कहाँ से मंगाया जाता था? और काठास्म के जो बर्तन और औजार कहाँ पर मिले हैं? ये चीज़ आप तय मानिए हंड्रेड और वन परसेंट आपके एग्जाम में पूछी जाने की संभावना है और इसमें से ही क्वेश्चन पूछेंगे। अन्यत्र एटलस में तुर्की ढूंढो, मतलब एटलस आप देखिए, उसमें आप तुर्की को देखिए। नवपाषाण युग में सबसे प्रसिद्ध पुरास्थलों में से एक चताल युग तुर्की में है। चताल युग कहाँ है? तो इस क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है कि निम्न पुरास्थलों में से चताल युग कहाँ पर है? तो उसका उत्तर हो जाएगा तुर्की। यहाँ दूर दराज स्थानों से कई चीज़ें लाई जाती थी और इनका उपयोग किया जाता था। जैसे सीरिया से लाया गया चकमक पत्थर। चकमक पत्थर कहाँ से मंगाया जाता है? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट कर लीजिए इसको। सीरिया से मंगाया जाता था। लाल सागर की कोड़ियाँ, कोड़ियाँ कहाँ से आती थी? लाल सागर से। और भूमध्य सागर की सीपियाँ, सीपियाँ कहाँ से आती थी? भूमध्य सागर से। सीपी जो होती है वो भूमध्य सागर, कोड़ी लाल सागर और चकमक पत्थर सीरिया। और इसके अलावा ठीक है, जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है चताल युग किस देश में स्थित है? वो है तुर्की। ये हो जाती है इम्पोर्टेंट क्वेश्चन इस टॉपिक में से। और अपने अभी इस पार्ट के आने वाले अधिकांश क्वेश्चन इंपॉर्टेंट पे बात कर ली। ये उपयोगी शब्द है, इनको पूछा जा सकता है कि कृषक कौन थे, पशुपालक कौन थे, नवपाषाण युग क्या था, ठीक है, बर्तन क्या होते हैं, जनजाति क्या होती है, जनजाति के बारे में अपने पूरा पैराग्राफ पढ़ा था। गांव क्या होता है जिसके अधिकांश लोग बस जो खाने की वस्तु है उसको उत्पादित करने में लगे रहते हैं। घर है और कब्र के बारे में, ठीक है। यहाँ आ जाते हैं कुछ महत्वपूर्ण तिथियाँ। बसने की प्रक्रिया का आरंभ लगभग बारह हज़ार साल पहले और मेहरगढ़ में बस्ती का आरंभ लगभग आठ हज़ार साल पहले। तो क्वेश्चन ये पूछा सकता है कि बसने की प्रक्रिया का आरंभ कब हुआ? तो बारह हज़ार साल पहले। मेहरगढ़ में बस्ती का आरंभ कब हुआ? आठ हज़ार साल पहले। ठीक है, ये क्वेश्चन है। इसमें सत्य और असत्य के क्वेश्चन नंबर चार में कुछ देर का है। क्वेश्चन नंबर तीन है, जो एक दो तीन है वो आपको अपने दिमाग को विकसित करने के लिए उन क्वेश्चनों को पढ़ना है और उसके उत्तर है वो आपको ढूंढने हैं। ठीक है, यहाँ पर आ जाता है कि हल्लूर में ज्वार बाजरा मिला है। हल्लूर कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश में। तो आंध्र प्रदेश में ज्वार बाजरा मिला है, बिल्कुल सही। ब्रजहोम के लोग आयताकार घरों में रहते थे। ब्रजहोम के लोग हैं वो आयताकार घरों में रहते थे। चिरांद कश्मीर का पुरास्थल है। चिरांद कश्मीर का नहीं, यह आधुनिक बिहार का पुरास्थल है, ठीक है। जेडाइट जो दाउजली हेल्डिंग में मिला है, चीन से लाया गया था। ये अभी अपन ने जस्ट पढ़ा था, ये चीन से लाया गया था। तो इसके बारे में ये आओ चर्चा करें और आओ करके देखें। इसमें जो कुछ टॉपिक दे रखे हैं उसके बारे में आप अपने स्तर पर इन प्रश्नों को पढ़िए और उनमें से उत्तर निकालने का प्रयास कीजिए। और दोस्तों आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा और इसके बारे में आप अपनी कमेंट ज़रूर कीजिएगा और लाइक करना ना भूलें। तो दोस्तों जमकर तैयारी करते रहें, मेरी शुभकामनाएं आपके साथ है। भगवान आपकी प्रार्थना सुनेगा और मेरी भी प्रार्थना सुनेगा कि आप अच्छे नंबर लाकर इस एग्जाम में पास होएँ और आपका जीवन सफल बने। तो दोस्तों एक बार फिर से आपको बेस्ट ऑफ लक, धन्यवाद।